रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर खुद समंदर भी आएगा। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर खुद समंदर भी आएगा। थक कर मत बैठो ये मंजिल के मुसाफिरों, थक कर मत बैठो ये मंजिल के मुसाफिरों, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रिंस पांडे आज फिर से आपको अपना YouTube channel concept then result में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आप देख रहे हैं कंसेप्ट देन रिजल्ट और हम पढ़ा रहे हैं आपको अप्लाइड मैथमेटिक्स यानी integration. ठीक है, देखिएगा यहाँ पे हमने अप्लाइड मैथमेटिक्स में आपको बहुत सारे ऐसे टाइप हम बता दिए हैं जो कि आपको यूजफुल होंगे। और एक बात और भाई, यदि आप मेरे चैनल पे नए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, यानी लाल बटन जो होगा ना बस ओकरा काला कर दीजिएगा और लाइक के बटन जरूर दबाइएगा। ठीक है, चलिए अब स्टार्ट करते हैं, ज्यादा कुछ बातचीत नहीं करेंगे, काहे कि अभी पढ़ना बहुत है, अभी तो इंडेफिनिट integration भी खत्म नहीं हुआ है। ठीक है, देख लेते हैं कि आगे हमको क्या पढ़ना, हमने क्या चीज पढ़ा दिया था, सबसे पहले उसको थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं। देखिए हमने आपको एक यहाँ पे टाइप बताया था आपको, यदि आप नहीं देखे होंगे तो वीडियो को जाकर आप देखिए, काहे कि वो वीडियो और यूजफुल है और उससे भी ज्यादा ये यूजफुल है। ठीक है, तो थोड़ा सा देखिएगा कैसा टाइप था वो। वो टाइप ऐसा था कि यदि रहेगा ए एक्स प्लस बी ऊपर में है मान लेते हैं, और नीचे है यहाँ पे p x square plus q x plus two, p x square plus q x plus two, यानी इसका मतलब तो आप समझ ही रहे होंगे ए एक्स स्क्वायर पे हम दिए थे, यहाँ चेंज कर दिया है खाली, कोई दिक्कत नहीं है। इस टाइप के आपको integration था, तो हमने क्या किया था उसमें, हमने बोला था आपको कि कंपैरिजन कर लेना है। कंपैरिजन करना है कैसे, एरिथमेटिक कांस्टेंट लगा करके। कांस्टेंट काहे लगाए थे, समझ रहे थे काहे लगाए थे भाई, बस वैल्यू को मैनेज करने के लिए हमने यहाँ ए एक्स प्लस बी बराबर कांस्टेंट लगा दिए थे, लेकिन डिफरेंशिएशन किए थे किसका, इसका, इसका डिफरेंशिएशन और प्लस में एक और एरिथमेटिक कांस्टेंट। फर्स्ट स्टेप मेरा यही था। सेकेंड स्टेप में क्या किया गया था, देखिए थोड़ा सा ध्यान कीजिएगा कि a और b का वैल्यू फाइंड करना है, find out the value of a and b, यानी आर्बिट्रेरी कांस्टेंट का वैल्यू फाइंड करना। वैल्यू फाइंड करके बस इसके बराबर ये चीज हम लिखेंगे और फिर आपका ये चीज का आपका आंसर मिल जाएगा। यानी फिर वो टाइप जो पहले पढ़ा दिया गया है उस टाइप पे ये जो integration है वो जाकर के मैनेज हो जाएगा, जाकर के इंक्लूड कर जाएगा। तो अब देखते हैं नेक्स्ट टाइप को। <coughs> नेक्स्ट टाइप क्यों इंपॉर्टेंट है और किस प्रकार का टाइप है, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, वीडियो को कंटिन्यू देखते रहिएगा और स्किप मत करना ना, तो स्किप करने से क्या होगा कि कुछ चीज पता चलेगा और कोई चीज पता ना चलेगा, ठीक है। लगातार देखने से वीडियो मजा आता है देखने में, ठीक। तो देख लेते हैं, ये टाइप आपका है, यदि रहेगा टाइप है, देखिएगा भाई, integration रहेगा root under a x plus b बटा root under c x plus d d x. इस टाइप के क्वेश्चन कैसे रहेगा, ये तो टाइप हो गया, क्वेश्चन कैसे रहेगा मेन ये देखना है, क्या कि क्वेश्चन बनावे ला मिलेगा, ये टाइप वो दे सकता है कभी कभी प्रूफ करने के लिए। चलते टाइप भी माइंड में रखे, क्वेश्चन भी रखे। क्वेश्चन कैसे पूछेगा थोड़ा सा उसको देख लेते हैं। तो क्वेश्चन देखिएगा भाई इस प्रकार से रहेगा, root under three x plus two बटा root under six x plus three d x integration. देखिए इस टाइप से क्वेश्चन रहेगा, तब बनाना कैसे है वो चीज देखना है, वीडियो के कंटिन्यू बने रहिएगा, ठीक है। <coughs> देखिए क्या करना है, यहाँ पे करना कुछ ना है, ऊपरे हमको रूट लौक रहा है, नीचे ही रूट लौक रहा है। जब रूट लगता है तो क्या करल जाता है, सबसे पहले तो स्क्वायर कर ला सोचेंगे कि स्क्वायर से रूट खत्म होता है, ठीक है, पहला स्टेप। स्क्वायर आएगा कैसे, दूसरा में ही है कि स्क्वायर आएगा कैसे भाई। अब तीसरा एक चीज और है कि करेंगे वो रूप में ना कि ताकि integration निकल जाए। अब ऐसा रूप में कर देंगे उसका integration फाइंड आउट ना हो तो करने से कुछ फायदा होगा, कुछ नहीं होगा। तो ये चीज समझना है कि मानना, देखिए मानना नहीं, यहाँ पे देखना है क्या चीज कि रूट कैसे खत्म होगा और रूट खत्म करने के लिए स्क्वायर कैसे आएगा। स्क्वायर करेंगे तो उस रूप में आना चाहिए ताकि integration हमको फाइंड आउट हो जाए। तो एक चीज दिखाई दे रहा है कि नीचे वाला के यदि स्क्वायर खत्म करेंगे, ऊपर का के रूट खत्म करेंगे और ऊपर का के रूट छोड़ेंगे तो कोई फायदा लग रहा है, कोई फार्मूला ऐसा हमको सेट करेगा चाहे टाइप में, कोई सेट नहीं करेगा। तो क्या करेंगे, यदि ऊपरे वाला का रूट खत्म कर देंगे और नीचे वाले को रूट में रह देंगे तो पहिलका जो हम फार्मूला अभी नेक्स्ट अब की बतेबे की है शुरू में, तो ऊपर सेट लग रहा है कि खा जाएगा। कैसे सेट खाएगा वो देखना है कि सेट कैसे करेगा। देखिएगा हमको क्या करना है, ऊपर का, का रूट खत्म करना है, तो क्या करेंगे, मल्टीप्लाइंग कर देना है। मल्टीप्लाइंग किसमें करना है, किससे, किससे, किसमें करना है, दोनों में, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में, न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में, किससे, बाय जगह लिख दे रहे हैं, by multiplying in numerator and denominator, किससे करना है भाई देखिएगा, ऊपरका के रूट हमारा खत्म करेला है, ऊपरका के रूट खत्म करना है तो मल्टीप्लाई केकरा से करेंगे, ऊपर के से ना करेंगे, तो ऊपर का से करना है। कितना है ऊपर में, root under A x plus B, यही पॉइंट मेन है। ऊपर का का रूट खत्म करना है तो मल्टीप्लाई भी ऊपर कैसे करेंगे, ताकि स्क्वायर में हो जाएगा, स्क्वायर से रूट खत्म हो जाएगा। मेन कॉन्सेप्ट है, ध्यान दीजिएगा भाई। जितने कमजोर विद्यार्थी होगा हमसे जुड़े रहना, कमजोर को एकदम फ्रेश करना। चिकनका के तो हर कोई चिकना देता है, लेकिन जकरा में जंग धरल है ओकरा चिकनाओ तब ना बेहतर है, ठीक है। तो जकरा में जंग धरल है वो आइए, जंग धरल के सब हम छोड़ाएंगे। कैसे करना है, root under A x plus B से दोनों में न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों में गुना कर देना है। यहां तक तो समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। देखिएगा आप क्या करेंगे, दोनों ही स्क्वायर से रूट खत्म हो जाएगा, बचेगा क्या चीज, ए एक्स प्लस बी, कोई दिक्कत नहीं, एक्स प्लस बी काहे भाई, काहे कि हो जाएगा root under A x plus B का होल स्क्वायर, स्क्वायर से रूट कैंसिल। ये क्या चीज, रूट में हम गुना में लिख सकते हैं एक के साथ है, C x plus D into A x plus B, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं, यहां पे हो जाएगा। अब देख लेते हैं थोड़ा सा इस साइड में कि अब क्या करेंगे, ए एक्स प्लस बी है, ये हो गया, तो इसको अंदर देते जाएंगे और दे करके क्या हो जाएगा, देखिएगा थोड़ा सा, ए एक्स प्लस बी बटा इसको अंदर में देते जाइएगा, C A x square plus B C x, देखिएगा plus D A x plus में डी बी, इस टाइप के आपके आ जाएंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं यहां पर। अब क्या हो जाएगा कि ई यहाँ पे कोई कांस्टेंट होगा दोनों, यह दोनों कोई कांस्टेंट होगा, दोनों कांस्टेंट होगा तो एक्स एक्स मिल रहा है तो दोनों के जोड़ देंगे, यानी बीसी प्लस क्या हो जाएगा, देखिएगा ए एक्स प्लस बी बटा root under A C x square plus B C plus A D, ये कोई कांस्टेंट है और एक्स और प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा बी डी, क्या था बी डी, ठीक है। यहां तक तो आप आ गए होंगे। अब यहां से कुछ करना नहीं है, बस जो पहिलका टाइपवा बताए ना है, बस उस टाइपवा को थोड़ा सा याद कीजिएगा। टाइपवा में क्या करना था, ओकरा में कुछ करना नहीं है, इसको बस आपको डिफरेंशिएट करना है, कंपैरिजन कर लेना है इसको, इसको डिफरेंशिएट करके साथ में आर्बिट्रेरी कांस्टेंट लगा करके फिर आपको मालूम हो जाएगा। यदि नहीं देखे होंगे पहला वीडियो तो जाकर पहला वीडियो देख लीजिए। तो यही था इसका टाइप, ये टाइप को कैसे बनाना है वो भी हमने आपको बता दिया। अब चलते हैं नेक्स्ट टाइप पे। चाहे तो आप इस पे क्वेश्चन भी बना सकते हैं, बस उसी टाइप में चल जाएगा। यहां यदि रहेगा, देखिएगा यहां यदि टू रहता और यहां थ्री रहता, टू एक्स प्लस थ्री, यहाँ रहता थ्री एक्स और प्लस यहाँ टू रहता, तो क्या हो जाता इस जगह ए के जगह पे टू था, बी के जगह पे थ्री था, और ए के जगह पे टू, सी के जगह पे क्या चीज था, थ्री था, तो दो तिहाई छह, और बी के जगह पे क्या था, थ्री था, और सी के जगह पे थ्री तो नौ, और प्लस में हो जाएगा ए और डी, यानी दो दूनी के चार, यानी नौ और चार कितना, तेरह एक्स, और प्लस बी और डी था, बी और डी को यानी तीन दूना का छह, तो यही आ जाता। तो अब यहाँ से सोल्व ना हो जाएगा इसका, क्या करना था उसमें रूट सिक्स एक के तोड़ी डायरेक्ट कॉमन कर लेंगे, इसको पूर्ण वर्ग विधि द्वारा ऐसे ही तोड़ लेंगे, एगो के स्क्वायर में ला देंगे, कांस्टेंट में ला देंगे, वन बटा root under x square plus a square, यहाँ प्लस है तो प्लस में तोड़ देंगे। ये इतना तक तो क्लियर हो गया होगा, एकदम पूर्ण विश्वास है हमको, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट टाइप, टाइप पहले देख लेते हैं, उसके बाद क्वेश्चन का सीरीज जो चलेगा, 400 क्वेश्चन का सीरीज, बहुत ही बेहतरीन सीरीज चलेगा, ऐसा सीरीज जो कि पूरा बुक का निचोड़ दिया जाएगा आपको। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, और नेक्स्ट जो वीडियो आएगा वो भी और इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसमें बताया जाएगा बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन, साइन फोर एक्स, टेन का पावर फोर एक्स का integration, सेक का पावर फोर एक्स का integration, कॉसेक का पावर फोर एक्स का integration, इस प्रकार के क्वेश्चन आपको मिलेंगे। तो अभी देख लेते हैं फिलहाल नेक्स्ट टाइप। देखिएगा नेक्स्ट टाइप में, नेक्स्ट टाइप को बनाने के लिए फिर से यहाँ पे देखते हैं कि नेक्स्ट टाइप कैसा होगा। यदि रहेगा integration वन बटा root under x minus a into b minus x d x, ठीक है, इस प्रकार के क्वेश्चन आपको भेंट होंगे। क्वेश्चन कैसे रहेगा, वन बटा root under x minus two into two minus x three minus x d x, इस प्रकार के क्वेश्चन रहेंगे। बनाना कैसे है वो मेन देखना, हम तो बना ही ला बता रहे हैं, अब बन ही जाएगा तो फिर और क्या चाहिए, ठीक है। देख लेते हैं कि कैसे बनेगा। कुछ लोग इसको आई मानते हैं, चलो भाई मान लेते हैं। तो सबसे फर्स्ट में आपको करना क्या चीज है, यहाँ x बराबर लेट कर लेना है आपको। यहाँ पे क्या लेट करना है, x बराबर लेट करेंगे, लेट x बराबर क्या हो जाएगा, a cos square theta plus b sin square theta. Main यही चीजवा खाली याद रखिएगा। एक बाद दूसर का स्टेप का है आप लोग जान ही रहे होंगे, काहे कि समझदार हो गए हैं, इतना पढ़ा दिए। तो differentiation with respect to x करना है, तो dx अपॉन dx, इसको एक कांस्टेंट है cos स्क्वायर थीटा, तो पहले cos स्क्वायर थीटा को cos थीटा के रिस्पेक्ट में, ठीक है, उसके बाद cos थीटा को थीटा के रिस्पेक्ट में, उसके बाद थीटा को x के रिस्पेक्ट में। यहां तक कोई दिक्कत है?
ये तो पहले ही बताए हैं कि कैसे करेंगे ये चीज बात नहीं, अगर आपको पता होगा तो समझ लीजिए। पहले एक्स स्क्वायर का फॉर्म में तोड़ेंगे तो नीचे ही मिलेगा तो ना एक फार्मूला सुटेबल, यहाँ थीटा यहाँ थीटा मिलेगा तो ना फार्मूला सुटेबल, आ एक्स के रिस्पेक्ट में करना ही है तो एक्स के रिस्पेक्ट में। अब यहाँ दूसरा का है b d sine square theta बटा डी साइन थीटा, और साइन थीटा का क्या हो जाएगा डी थीटा और डी थीटा बटा डी एक्स। यहां तक तो कोई कंफ्यूजन, कोई दिक्कत ना, कोई संकट ना, ठीक है, कोई परेशानी। इसके बाद थोड़ा सा परेशानी हो रहा होगा तो dx बाई dx का तो वन हो जाएगा, a यहाँ पे कांस्टेंट है, cos स्क्वायर थीटा का पहले टू cos थीटा और cos थीटा का differentiation minus sine theta, minus लगल है जग, और into d theta upon d x और प्लस में b constant sine square theta का टू साइन थीटा और डी साइन थीटा का क्या हो जाएगा cos theta into d theta by d x. अब थोड़ा सा ऊपर में देख लेते हैं, क्या कि नीचे जगह ना बच रहा है। ये चीज बात थोड़ा सा याद रखिएगा, a cos square theta plus b sine square theta, सब देखेंगे क्वेश्चन क्वेश्चन सब देखेंगे, यहां तक आप पहुंच गए होंगे। उसके बाद देखिएगा क्या करना, वन तो इधर है ये है, ठीक है, dx d theta by dx d theta by dx दोनों में कॉमन दिखाई दे रहा है, पहले d theta by dx को ही खाली कॉमन ले रहे हैं, ठीक है, d थीटा बटा dx को ही केवल पहले कॉमन ले रहे हैं। ये क्या हो जाएगा टू ए कॉस थीटा माइनसवा है तो माइनस आगे ही कर लेते हैं, इंटू साइन थीटा और plus two b sine theta into cos theta, पहले आगे ओकरे कॉमन लिए, dx को ऊपर लेके चल जा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मेन सलाई रिंच है हमारे ही। क्या करेंगे यहाँ से d थीटा को इस तरफ यहाँ लिख सकते हैं। अब देखिए ये हमारा आ गया एक नंबर रूप में, अब dx और यहाँ हो जाएगा d थीटा। अब देखिएगा यहाँ से दोनों में साइन थीटा दोनों में कॉस थीटा कॉमन, लेकिन टू भी कॉमन टू भी कॉमन, तो क्या कर लेंगे यहाँ से two common sine theta common और कॉस थीटा कॉमन, कोई दिक्कत नहीं है। बचेगा क्या चीज माइनस ए और प्लस बी। यहां तक कोई प्रॉब्लम किसी को, कोई के प्रॉब्लम ना हुआ होगा यहां तक, एकदम नहीं फिक्र। अब एक बाद कुछ प्रॉब्लम होगा, सलाई रिंच मिल ही गया तो नट बोल्ट कसे में टाइम लगेगा, कोई टाइम नहीं लगेगा। तो बस अब आगे नट बोल्ट कस देते हैं।
बने रहिएगा। टाइप भी कभी कभी दे देता है भाई, ठीक ना, इस प्रकार के टाइप भी आपको दे देंगे प्रूफ करने के लिए, तो सतर्कता बरतिएगा। हमने उस क्वेश्चन किया था वहां पे, याद कीजिएगा, वन बटा root under x minus a और बी माइनस एक्स था, बी माइनस एक्स, तो इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लिए थे। चल देंगे यहां से हम फ्रॉम इक्वेशन वन से। इक्वेशन वन से क्या है देखिएगा, वहां से integration वन बटा root under x minus a into b minus x है और डी एक्स है। integration वन बटा रूट अंडर, देखिएगा यहाँ पे एक्स के जगह पे हमने क्या माना था, याद कीजिए, a cos square theta plus b sine square theta, यही चीज ना माने थे, तो क्या हो जाएगा a cos square theta plus b sine square theta और माइनस ए एकरा में पहला ही से है, इंटू बी माइनस एक्स का लिख देंगे a cos square theta plus b sine square theta, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है यहाँ पे। और dx यहाँ आएगा, लेकिन dx के जगह पे क्या हो जाएगा, सलाई रिंच यहाँ पे भेंट कीजिए, यहाँ से two sine theta into cos theta और b माइनस ए लिख सकते हैं, प्लस में b माइनस में और d थीटा। अब इसके बाद थोड़ा सा इरेज कर लेते हैं और उसके बाद हम देखेंगे। क्वेश्चन लंबा है, प्रूफ करने के लिए भी छह नंबर में दे सकता है। तो देखिएगा यहाँ पे अब अब क्या हो जाएगा, हिल रहा होगा थोड़ा सा, ठीक ना। अब देखिएगा यहाँ से two sine theta into cos theta और ये हो जाएगा b minus a d theta बटा में रूट अंडर। ए कॉमन ले सकते हैं दोनों जगह से, तब माइनस ए कॉमन ले लेते हैं डायरेक्ट, तब बचेगा क्या चीज, one minus cos square theta. Confusion कुछ हो, माइनस ए यहां से लेंगे तो यहाँ प्लस वन बचेगा और यहाँ माइनस में हो जाएगा, देखिएगा, और plus b sine square theta, कोई दिक्कत नहीं। इनटू में फिर जाएंगे, क्या हो जाएगा, यहां पर क्या करेंगे, बी कॉमन ले लेंगे, बी कॉमन, बचेगा क्या चीज, वन माइनस, बचेगा क्या चीज, one minus sine square theta. अब प्लस में क्या हो जाएगा, देखिएगा प्लस माइनस में हो जाएगा, माइनस में ए कॉस स्क्वायर थीटा, माइनस में ए कॉस स्क्वायर थीटा। कोई प्रॉब्लम यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। ऊपरे है two sine theta into cos theta d theta बटा रूट अंडर माइनस ए कॉमन, ठीक है। One minus cos square theta बराबर का हो जाता है, याद कीजिएगा, one minus cos square theta बराबर साइन स्क्वायर थीटा, अब प्लस में बी साइन स्क्वायर थीटा। कोई प्रॉब्लम यहां तक कोई दिक्कत नहीं। यहां का हो जाएगा बी कॉस स्क्वायर थीटा और यहां क्या हो जाएगा minus a cos square theta d theta. D theta तो है ये ऊपर लिखा। अब यहां के आगे का होगा, दिमाग तो खटखटा रहा होगा, ठीक है, कुछ नहीं करना है, दिमाग खटखटाए दीजिए। आपको दोनों में देखिएगा कुछ कॉमन है, मेन कॉमन काम करता है, कॉमन लेते जाइए और कोई भी इक्वेशन हो चाहे कैसा भी इक्वेशन उसको छोटा करते जाइए। तो हो जाएगा two sine theta into cos theta d theta बटा रूट अंडर माइनस ए था, ठीक है, मिल रहा है कोई चीज साइन स्क्वायर थीटा कॉमन, बचेगा क्या चीज बी माइनस ए लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इंटू में क्या हो जाएगा, यहां पे देखिएगा कॉस स्क्वायर थीटा तो बी माइनस ए गो, तो बी माइनस ए गो, तो क्या हो जाएगा, integration का सिंबल देते जाइएगा, integration two sine theta into cos theta d theta बटा root under sine square theta cos square theta, लेकिन ई बी माइनस ए का होल स्क्वायर, सबको रूट से बाहर कर सकते हैं, दो दो गो सब है ना, इहो दो गो है, इहो दो गो है, इहो दो गो है, तो एक गो आ जाता है रूटवा के बाहर आ जाता है, तो, तो ये हो जाएगा साइन थीटा, ये हो जाएगा कॉस थीटा, ये हो जाएगा बी माइनस ए। लेकिन यहां पर भी देखिए बी माइनस ए था, हम गड़बड़ कर रहे थे, ठीक है, यहां पर भी बी माइनस ए है, तो दोनों कैंसिल, ई कैंसिल, ई कैंसिल, बचेगा क्या चीज टू और रिस्पेक्ट में थीटा डी थीटा, तो क्या हो जाएगा जेकर रिस्पेक्ट में वही ना आंसर, तो टू थीटा प्लस सी। अब थीटा का मान मेन यहां से पुट कर देना है और पुट करके आपका आंसर हो जाएगा। तो ये तो यहां तक आप अब बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा, कोई प्रॉब्लम यहां पे अब आपको होने वाला नहीं है। इस पे क्वेश्चन कैसे आएगा भाई, तो क्वेश्चन बस यहाँ तीन रहेगा, यहाँ कोई कांस्टेंट रहेगा, ठीक है, और यहाँ पे, हाँ यहाँ पे रहेगा, इस प्रकार के क्वेश्चन आपको रहेंगे, तो आप बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। इरेज करते हैं इसको। अब देख लेते हैं थोड़ा सा नेक्स्ट टाइप, ये बहुत लंबा गया था। टू थीटा के बाद आप थीटा का मान निकाल नहीं लीजिएगा, और नहीं निकालिएगा तो फिर अगले का वीडियो में चाहे ये वीडियो में बता देंगे, कमेंट कीजिएगा तो अगले वीडियो में बता देवल जाएगा। उतना तो आप कर सकते हैं, थीटा का वहां पे हम मान लिए थे ये बराबर एक्स बराबर, और एक्स बराबर आप फिर वहां से निकाल सकते हैं बटा में भेज भेज कर, थीटा का मान आराम से निकलेगा।
अब देखिए इसके बाद नेक्स्ट टाइप, नेक्स्ट टाइप में रहेगा वन बटा root under x minus a into x minus b, उ में था b माइनस ए, ई में है x माइनस बी, तब कैसे बनेगा, यही लास्ट टाइप है इसका। उसके बाद हम चलेंगे जो आपका क्वेश्चन आएगा ना उसमें साइन क्यू आप फोर के साइन कॉस फोर का एक्स ऐसे करके कॉस का पावर फोर एक्स, तो इसमें क्या करेंगे वो चीज देखना है। तो यहाँ पे लेट करना है, उसमें लेट किए थे x बराबर a cos square theta plus b sine square theta, इसमें क्या करना है वो चीज देखना है। तो यहाँ डायरेक्ट आपको मान लेना है क्या चीज, x बराबर टी स्क्वायर प्लस बी, यानी क्या बोल सकते हैं, यानी हम आपको बोल दें कि डायरेक्ट यहां मान लेना है क्या चीज, x माइनस बी बराबर टी स्क्वायर, जो इधर रहेगा उसको लेट कर लेना है, ठीक है। ये थोड़ा सा ट्रिक है, मतलब कि कॉन्सेप्ट बोले इसको, कॉन्सेप्ट है जो कि आप अपने माइंड में रख लीजिएगा, उसके बाद और आसानी हो जाएगा। तो x माइनस बी बराबर टी स्क्वायर, तो x बराबर टी स्क्वायर प्लस बी। दूसरा का स्टेप क्या है, differentiation with respect to x, यानी dx बाई dx बराबर टी स्क्वायर का क्या हो जाएगा, two t d t upon d x. अब कोई दिक्कत नहीं होगा यहां तक, ठीक ना। अब प्लस बी का तो जीरो हो ही जाएगा, dx का वन हो जाएगा और dt अपॉन dx, और यहाँ t टू था तो dx बराबर का हो जाएगा टू dt। मेन सलाई रेंज तो dx मिल गया, अब तो कुछ टेंशन है नहीं। देखिएगा इसको इक्वेशन वन मान लेते हैं, तो फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट क्या हो जाएगा, integration वन बट्टा root under x minus a into x minus b d x, क्या हो जाएगा वन बट्टा रूट अंडर एक्स के जगह पे टी स्क्वायर प्लस बी है, टी स्क्वायर प्लस बी है, माइनस ए है, माइनस ए है, इंटू में एक्स माइनस बी है, एक्स के जगह पे क्या है, एक्स माइनस बी बराबर क्या मान लेते हैं, टी स्क्वायर डायरेक्ट मान लिए थे, और dx का मान क्या चीज हुआ, टू टी डी टी। कोई प्रॉब्लम, <coughs> कोई दिक्कत नहीं। अब देखिएगा क्या करना है, यहां से ये हो जाएगा टू टी डी टी है तो टू टी डी टी बटा टी स्क्वायर को बाहर कर लेते हैं, गुना में है, देखिएगा बाहर करेंगे तो टी आ जाएगा, ई बच जाएगा क्या चीज, t square plus b minus a d x, तो डी टी तो यहाँ है ये, टी से टी कैंसिल लग रहा है, बचेगा टू आगे कर लेंगे, देखिएगा थोड़ा सा यहाँ टू को आगे कर लेते हैं, डी टी ठीक है, बटा रूट अंडर टी स्क्वायर। एगो तो एक्स स्क्वायर के फॉर्म में आयल है, दूसरका के ए स्क्वायर फॉर्म में लाना है तो क्या करेंगे, का इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं। स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा, बी माइनस ए ए बचेगा। तो अब आप यहां से नहीं निकाल सकते हैं वन बटा root under x square plus a square का formula log x plus root under x square plus a square plus c, इससे आप निकाल लीजिएगा यहां से। तो ये आपका था लास्ट टाइप। यदि इसमें आपका क्वेश्चन रहता तो आप कैसे बनाते वो चीज भी आप यहां से देख लीजिएगा। टी के जगह पे फिर वहां पे देखिएगा, जब टी का फॉर्म में आएगा तो टी का वैल्यू यहां से क्या हो जाएगा, root under x minus b हो जाएगा, बस वहां पुट करते जाएंगे, ये चीज ध्यान रखिए। तो यहां तक आपको कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा, ठीक है। तो अब यहीं पे वीडियो का अंत करते हैं। इस पे क्वेश्चन आप अपने से बनाकर देखिएगा, नहीं बनेगा तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं और बोलिएगा कि हाँ नहीं बना इस पे, तो हम इस पे क्वेश्चन का सीरीज भी चलेंगे इस टाइप पे। यदि 400 क्वेश्चन में यदि होगा इस टाइप का तो ठीक है, नहीं तो उस पे क्वेश्चन भी हम चलाते जाएंगे, आपको उससे पहले बता दिया जाएगा। तो बस वीडियो का यहीं पे अंत करते हैं। आप लोग सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दूसरों के पास शेयर कीजिए और अपने फ्रेंड के पास जरूर कीजिए जो कि इस सेमेस्टर में अभी थर्ड सेमेस्टर में इनकी है। और 12th क्लास के भी यदि स्टूडेंट कोई होंगे तो उनके पास भी शेयर कीजिएगा ताकि 12th क्लास के लोगों को और फायदा होगा, क्योंकि एग्जाम उनके नजदीक है। ठीक है, बस थैंक यू.